दीपक नाम का एक लड़का था जो कि फुटबॉल बहुत ही अच्छा खेलता था, लेकिन उसका मन कहीं एक जगह तो लगता ही नहीं था। वह वही काम बहुत ज़्यादा करता था जो दूसरे लोग करते थे। कभी वह फुटबॉल खेलता था और कभी वह क्रिकेट खेलता था। उसको खुद नहीं पता था कि करना क्या है और होना क्या है। एक दिन की बात है कि कुछ दोस्त न्यूज़पेपर लेकर पढ़ रहे थे। उसमें लिखा था कि जिला स्तर पर कुछ खिलाड़ियों का चयन होंगे। एक हफ़्ते बाद दीपक ने भी यह न्यूज़ सुना और बोला, इस बार तो मेरा सिलेक्शन तो पक्का है। सब लोग अपनी पूरी तैयारी में लग गए। दीपक भी अपनी तैयारी करने लगा और उसका मन तो एक जगह लगता नहीं था। कभी क्रिकेट की प्रैक्टिस तो कभी फुटबॉल की। सब लोग बोलते एक ही कर पर उसको लगता था कि वह खुद दोनों में सेलेक्ट होगा। ट्रायल शुरू हुआ। सब लोग अपना अपना ट्रायल देना शुरू कर दिया। ट्रायल के बाद रिज़ल्ट जब आया तो दीपक के काफ़ी सारे दोस्त सेलेक्ट हो गए और दीपक ने दोनों में ट्रायल दिया था और उसका नाम किसी में भी नहीं आया। यह सुनकर दीपक बहुत ही रोया और खुद निश्चय किया कि आज के बाद जो भी काम करूँगा मन लगाकर और अंत तक करूँगा। इस कहानी से हम लोगों को यही सीख मिलता है कि हर जगह मन भटकाने की जगह कहीं एक जगह मन लगाकर तैयारी करनी।